जिला में इस बार सूखे की स्तिते के चलते मक्की की फसल पर फॉल आर्मी वाम नाम के कीट का काफी कहर बरपा है प्रदेश सरका ने फसलों पर हुए इस हमले के बाद कृची अधिकारियों के जरीए एक सर्वे करवाया जिसमें 6.47 फीस्ती फसल का नुकसान आंका गया था लेकिन अब जैसे जैसे जिला भर से मामले सामने आने लगे हैं यह नुकसान काफी बढ़ सकता है फॉल आर्मी वाम कीट का प्रको बढ़ने के साथ सा कृशी विभाग के अधिकारियों के जरीए लोगों को सूचना देने का क्रम शुरू किया गया है पत्रक छपवा कर भी किसानों को इस संबन में व्यापक स्तर पर जागरू किया गया है इस रोग को काबू करने के लिए कृशी विभाग की तरफ से समय पर किसानों को दवाएं भी उपलब्द करवाई गई है इसके बावचोत कई स्थानों पर दवाओं का प्रियोग करने के बाद भी यहोगी काबू में निखनी आ रहा है इसकी जांच के लिए कृशी विश्व विद्याले के वैग्यानिकों की एक विशेश टीम को गठित करके फिल्ड में उतारा चा रहा है हिमाच्व प्रदेश के कृशी मंत्री विरेंद्र कमर का कहना है कि वैग्यानिकों की टीम इस पर एक रिसर्च भी करेगी ताकि इस कीट का पता लगाने के साथ साथ ऐसे खत्म करने के लिए उप्योगी दवाओं का भी नर्मान किया चा सके तो उसे लगता है कि हसल को नुट्सानि से जादा हुआ है और इसमें हमने विभाग को तुरंट से इसके ओपर पर भीजी हमने पोस्टर शपावा करके भी इस साहर बांट करके भी जगां जगां जड़ा और और मीडिया के बाद हमसे जारकारी की देने का प्रियास किया है कि हमारे पास जो इस रोग के कारण जो इस बर्म के कारण जो नुक्सान हो रहा है और इसको कैसे ठीक किया इसके लिए हमने द्वाईयां भी जो है उसमेह पर उपलब्द कुराई है लेकिन फिर भी कही जगा द्वाईयों का प्रियोग करने के बाद भी जो है वो ये प्रकौप जो है वो कॉंट्रोल में नहीं हो रहा है तो हमने कहा है कि इसको एक स्पेशल टीम हम एग्रिकल्चर्स डिपार्टमेंट की इन्वरस्टी से जो है वो भेज रहे हैं ताकि इसके ओपर जो है वो साथ में रिसेर्च भी किया जाए कि इसके कारण जो फसलें तबाव रही हैं तो इसके लिए क्या आउम सी दवाई जो है वो पर होगी रहे हिमाचर के सबसे बड़ी आटो डिलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फेल्ड एक्जिक्यूटिव, मोटर मेक्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर संभावना हैं वा इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज, तो आज ही कॉल करे 94-180-35372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा, hr-goingmotor.com पर